Launching a new product is not always about generating a product that is new to the world. जब भी कोई कंपनी एक प्रोडक्ट market में लेकर आती है तो जरूरी नहीं है कि वह प्रोडक्ट इस market के लिए, इस ग्लोबल वर्ल्ड के लिए नया हो। कॉटलर का कहना है कि market में जितने भी प्रोडक्ट आते हैं उसमें से हार्डली दस ही प्रोडक्ट market के लिए इनोवेटिव या यूनिक होते हैं। बेसिकली कंपनीज क्या करती हैं कि वो अपने एग्जिस्टिंग जो प्रोडक्ट हैं उनको जब लॉन्च करती हैं तो उसमें कुछ ना कुछ अपग्रेड करती हैं, कुछ ऐड करती हैं अपने करंट प्रोडक्ट को, ताकि वो उसको एक तरीके से नए प्रोडक्ट के फॉर्म में लॉन्च करें। Basically this helps to cater the customers ever changing needs, taste, technology and product life cycle. देखिए, कस्टमर की जो नीड है, जो वांट है, वो डायनेमिक इन नेचर है। फॉर एग्जांपल, कस्टमर कोई है, उसे आज जीन्स पहननी है, लेकिन वही अगर कस्टमर को दस दिन बाद सोचेगा तो उसे लगेगा उसके पास उस प्रोडक्ट की रिक्वायरमेंट नहीं है, क्योंकि कस्टमर की नीड, वांट ये सब चेंज होते रहते हैं बाय द टाइम, और बहुत से मल्टीपल फैक्टर जो उस चीज़ को अफेक्ट करते हैं। टेक्नोलॉजी हमेशा चेंज होती रहती है। जो एग्जिस्टिंग टेक्नोलॉजी आज के टाइम पे बहुत ही अपडेट है, एक टाइम के बाद ये आउटडेटेड हो जाएगी और कस्टमर का जो अपना प्रोडक्ट लाइफ साइकिल है वो भी चेंज होगा। तो आज के इस वीडियो में बेसिकली हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि जब भी कोई कंपनी एक नया प्रोडक्ट लेकर आती है तो उनको किन किन स्टेज से होकर गुजरना पड़ता है। तो new product development process में जो stages आते हैं वो है idea generation, idea screening, concept development and testing, marketing strategy development, business analysis, product development, test marketing and in last commercialization. तो सबसे पहले हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि आइडिया जनरेशन स्टेज क्या है। जब हमें कोई भी प्रोडक्ट लेकर हमें आना है तो सबसे पहले उस प्रोडक्ट को डेवलप करने के पीछे थॉट क्या है, उसमें एक आइडिया क्या है, उसके बारे में। तो देयर आर मल्टीपल सोर्सेज जहां से हमको आइडिया जनरेशन हो सकता है। इसमें सबसे पहला आएगा इंटरैक्टिंग विद एम्प्लॉय। एम्प्लॉय एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सोर्स होते हैं आइडिया जनरेशन का। उसका रीजन क्या है कि वो प्रोडक्शन की प्रोसेस में है, वो कस्टमर से इंटरेक्ट कर रहे हैं, वो market में है, उन्हें प्रॉपर फीडबैक मिलता है, वो इंप्रूवमेंट पर बात करते हैं। तो वो जो आइडिया देते हैं वो कहीं ना कहीं ग्राउंड रियलिटीज के आइडियाज होते हैं। टोयोटा की जो टोयोटा एक ऑटोमोबाइल बहुत बड़ी कंपनी है जो कि क्वालिटी के मामले में बहुत ही एक्सीलेंट है। उनके यहाँ लगभग हर साल दो मिलियन आइडियाज सबमिट होते हैं, यानी कि 35 सजेशंस पर एम्प्लॉय, और उसमें से 85% जो है इंप्लीमेंट किए जाते हैं कहीं ना कहीं उनके प्रोडक्ट के इंप्रूवमेंट में या प्रोसेस इंप्रूवमेंट में, जहां वो यूटिलाइज कर सकते हैं।
दूसरा जो आइडिया जनरेशन का सोर्स हो सकता है इंटरेक्टिंग विद आउटसाइडर्स। आउटसाइडर यानी कि हमारी ऑर्गेनाइजेशन के बाहर के लोग जो हमें एक अच्छा खासा इनपुट दे सकते हैं प्रोडक्ट को डेवलप करने के लिए। ये हमारे कस्टमर्स हो सकते हैं, ये हमारे साइंटिस्ट हो सकते हैं, इंजीनियर्स हो सकते हैं, यूनिवर्सिटी हो सकती है, कॉमर्शियल लेबोरेटरीज हो सकती है, इंडस्ट्रियल कंसल्टेंट्स हो सकते हैं, पब्लिकेशंस हो सकती हैं, चैनल मेंबर्स हो सकते हैं, एडवर्टाइजिंग एजेंसीज होते हैं, इवन कंपटीटर भी एक अच्छा सोर्स होता है एक नए प्रोडक्ट आइडिया के लिए। अब अगर हम बात करें तो हमें अपने कस्टमर्स, कस्टमर के साथ साथ कंपटीटर को भी स्टडी करना बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर हम प्रोडक्ट एंड सर्विसेज market में लेकर आ रहे हैं तो कंपटीटर हमेशा कुछ ना कुछ उसमें एड ऑन करके आता है। तो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप अपने कस्टमर के साथ साथ कंपटीटर को भी स्टडी करें, और कंपटीटर को स्टडी करने के साथ आपको ये पता चलेगा कि उस प्रोडक्ट को कस्टमर लाइक कर रहा है या नहीं लाइक कर रहा है। अगर लाइक नहीं कर रहा तो उसके रीजंस क्या हैं, उनको आइडेंटिफाई करके आप एक बेहतर प्रोडक्ट बनाकर प्रोडक्ट market में लॉन्च कर सकते हैं। And the last source of idea generation is adopting creativity. Brainstorming sessions होने चाहिए एक्सपर्ट्स के साथ, जहां से हम खुद अपनी थॉट प्रोसेस से एक बेहतर आइडिया लेकर आए। नेक्स्ट जो स्टेज आएगी है वो है आइडिया स्क्रीनिंग, यानी कि मेरे पास मल्टीपल सोर्सेज से ढेर सारे आइडियाज आ गए। अब हमको ये देखना होगा कि किन आइडियाज को हम सेलेक्ट करें फर्दर डेवलपमेंट स्टेज के लिए। तो ये प्रोसेस क्या है कि process use to spot good ideas and drop poor ones. जो अच्छे आइडियाज हैं उनको सेलेक्ट करना है और जो बहुत ही वैल्यूएबल नहीं है, जिनसे हमको लगता है कि अच्छा आउटपुट नहीं मिलेगा, उन आइडियाज को क्या करना है, ड्रॉप करना है। Executive provide a description of the product along with estimates of market size, product price, development time, cost, manufacturing cost and rate of return, evaluated against the set of company criteria for new product. जब किसी भी आइडिया की स्क्रीनिंग की जाती है तो उसमें देखा जाता है कि उसमें हमारी कॉस्ट क्या आएगी, उसका डेवलपमेंट में टाइम कितना लगेगा, manufacturing कॉस्ट क्या आएगी, रेट ऑफ रिटर्न क्या है, और कंपनी की अपनी जो एक स्टैंडर्डाइजेशन की पॉलिसी है, जो क्राइटेरिया है, उसके साथ वो प्रोडक्ट कितना फिट बैठ रहा है। इन मल्टीपल बेसिस पर हम देखेंगे कि प्रोडक्ट को हमें स्पॉट करना है एज ए गुड कैटेगरी या नहीं। फिर जो नेक्स्ट स्टेज आती है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कॉन्सेप्ट डेवलपमेंट एंड टेस्टिंग। अगर इस स्टेज को प्रॉपर तरीके से हैंडल नहीं किया गया तो प्रोडक्ट यहाँ पर 100% फेल होने का चांस होता है। क्यों होता है? This is a product idea, but consumer don't buy product ideas, they buy product concept. Product idea है, लेकिन जैसे कि फॉर एग्जांपल कि एक प्रोटीन पाउडर है, तो प्रोटीन पाउडर क्या है, एक प्रोडक्ट आइडिया है। अब उस प्रोडक्ट आइडिया को आपको प्रोडक्ट कॉन्सेप्ट में बदलना होगा, तो कैसे बदलेंगे?
अब इसमें there are certain question, who will use this product, इस प्रोडक्ट को कौन यूज करेगा? इन्फेंट्स जो एकदम छोटे बच्चे हैं, नवजात बच्चे, या जो थोड़े से चार पाँच साल के बच्चे हैं, टीनेजर्स, यंग, मिडिल एज या एडल्ट्स या ओल्डर एडल्ट्स। यानी कि market या का आपने क्या किया, एक तरीके से टारगेट ऑडियंस आपने आइडेंटिफाई किया। अब इसमें अगर हम बात करें, सेकंड जो क्वेश्चन आएगा, what primary benefit should this product provide. Primary benefits क्या है? टेस्ट दे रहा है, न्यूट्रिशन दे रहा है, रिफ्रेशमेंट है या एनर्जी है। और तीसरा जो क्वेश्चन है, when will people consume this drink, at breakfast, mid morning, for lunch, mid afternoon, with dinner, late evening. By answering these question there are multiple concept. अब इसमें से तीन कॉन्सेप्ट यहां पर रखे गए हैं। यानी कि अगर हम बात करें कि प्रोटीन पाउडर की ही बात कर लें तो as instant drink for adult who want a quick nutritious breakfast without preparation. दूसरा क्या है, a tasty snack for children to drink as a mid day refreshment. तीसरा क्या है, a healthy supplement for older adult to drink in the late evening before bed. यानी कि प्रोडक्ट आइडिया एक है बट प्रोडक्ट कॉन्सेप्ट मल्टीपल हो सकते हैं। मैं बात करूं बाथिंग सोप की, तो सिंथाल का जो सोप है वो क्या रिफ्रेशमेंट वाला सोप है। डेटॉल जो आ रहा है, डेटॉल क्या कहता है, वो अपने आप को मेडिकेटेड सोप कह रहा है। अब वही मैं अगर मैं डव की बात करता हूं तो डव अपने आप को स्किन केयर प्रोडक्ट कह रहा है। जितने भी सोप बनते हैं उनमें पचहत्तर प्रतिशत जो मटेरियल यूज किया जाता है वो कॉमन होता है, बाकी पच्चीस परसेंट में थोड़ा बहुत डिफरेंस किया जाता है। तो यानी कि प्रोडक्ट आइडिया एक है बट उस प्रोडक्ट को हम प्रोडक्ट कॉन्सेप्ट के साथ market में बेचने की कोशिश करते हैं। तो इनफैक्ट market में प्रोडक्ट आइडियाज नहीं, प्रोडक्ट कॉन्सेप्ट बनते, बिकते हैं और ये जो स्टेज है यहां पर इसकी इंपॉर्टेंस ज्यादा हो जाती है। जब एक बार प्रोडक्ट कॉन्सेप्ट हमने कॉन्सेप्ट डेवलप कर दिया प्रोडक्ट का, तो अब उस कॉन्सेप्ट को हमको टेस्ट करना होगा। Concept testing means presenting the product concept to target consumers physically और symbolically and getting their reactions. यानी कि जब हम प्रोडक्ट को हमने एक कॉन्सेप्ट डेवलप किया, प्रोडक्ट का market में रिस्पॉन्स क्या है, कंज्यूमर्स उसको जो है किस तरीके से अडॉप्ट कर रहे हैं या उनका रिएक्शन क्या रहा है, उसको पसंद कर रहे हैं या उसमें कोई प्लस माइनस या उसका कुछ डिसएडवांटेजेस बता रहे हैं। अब इसमें हम अगर बात करें तो आ, एक फ़ायदा क्या है कॉन्सेप्ट टेस्टिंग का कि हम manufacturing में जाने से पहले इन चीज़ों को इसलिए करते हैं ताकि जो अगर कोई मिस्टेक हो रही है तो उस कॉस्टली मिस्टेक को अवॉइड किया जा सके और इससे हम प्रोडक्ट को और बेहतर करके इंप्रूव करके market में दे सकते हैं।
कॉन्सेप्ट टेस्टिंग का एक बड़ा इंपॉर्टेंट मेथड है कंजॉइंट एनालिसिस। बेसिकली इस एनालिसिस में ये देखा जाता है कि प्रोडक्ट के जो एट्रीब्यूट्स हैं, जो फीचर्स हैं, और कंज्यूमर उन फीचर्स के साथ कौन-कौन सी वैल्यूज एक्सपेक्ट कर रहा है, क्योंकि एट्रीब्यूट्स वेरी करते हैं और कस्टमर की जो एक्सपेक्टेशंस हैं या यूटिलिटी वैल्यू, वैल्यू जो एक्सपेक्ट करता है वो हमेशा हायर साइड करता है। तो इस तरीके से कस्टमर क्या कर रहा है, वो कॉन्सेप्ट टेस्टिंग यानी कि कंपनी कॉन्सेप्ट को टेस्ट करती है कि हमें फुल फ्लेज्ड इस प्रोडक्ट को प्रोडक्शन में लेकर जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए। नेक्स्ट स्टेज आती है मार्केटिंग स्ट्रेटजी डेवलपमेंट। प्रोडक्ट कितना भी अच्छा हो, कॉन्सेप्ट कितना भी अच्छा हो, अगर हम अपने प्रोडक्ट को प्रॉपर मार्केटिंग उसकी नहीं करेंगे तो हम प्रोडक्ट को market में बेच नहीं पाएंगे। बहुत सी ऐसी कंपनीज होती हैं जो प्रोडक्ट अच्छा बनाती हैं लेकिन वो अच्छे तरीके से market में अपने प्रोडक्ट की अवेयरनेस नहीं कर पाते हैं, उसकी रीचेबिलिटी नहीं रहती, वो प्रोडक्ट फेल हो जाता है। तो following successful concept test, new product manager will develop a preliminary three part strategy plan for introducing new product into the market. जब कॉन्सेप्ट टेस्टिंग हमारा सक्सेसफुल हो जाएगा तो न्यू प्रोडक्ट मैनेजर क्या करेगा, तीन स्टेप की एक स्ट्रेटजी प्लान करेगा। पहला क्या है, to describe the target market size, structure and behaviour, the planned brand positioning and the sales market share, profit goals short in the first few years. हमें ये देखना होगा कि हमारा कौन सा टारगेट market है, उसका साइज क्या है, स्ट्रक्चर क्या है, कंज्यूमर का बिहेवियर क्या है, और हम वहां पर अपने प्रोडक्ट को, अपने ब्रांड को किस तरीके से पोजिशनेट करेंगे। अगर आप मेरे पीछे के वीडियोस देखेंगे तो उसमें आपको जो है एस टी पी एक है, सेगमेंटेशन, टारगेटिंग एंड पोजिशनिंग, जहां पर आप इसको डिटेल में देख सकते हैं। And the sales market share, हमारा एक्सपेक्टेड market में, अ, क्या सेल्स का फिगर हो सकता है, क्या परसेंटेज हो सकता है और हम क्या प्रॉफिट गेन कर सकते हैं within a few years. The second part जो हमारी स्ट्रेटजी का है क्या, planned price distribution strategy, marketing budget for first year. हमारे पहले साल में प्रोडक्ट की प्राइसिंग क्या होगी। प्राइसिंग भी कई तरीके से होती है। जैसे जियो जब market में अपना प्रोडक्ट लेकर आया तो उसने क्या किया, पेनिट्रेशन प्राइसिंग, market बहुत डेंस था, टेली, टेलीकॉम इंडस्ट्री, उसने फ्री कर दिया। फ्री करते क्या किया, उसने market को पेनिट्रेट किया और पूरी market को धीरे धीरे कैप्चर कर लिया। तो प्राइसिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है डिस्ट्रीब्यूशन स्ट्रेटजी, यानी कि हम अपने प्रोडक्ट को अपने कस्टमर तक किस तरीके से ईजिली स्मूथली अवेलेबल करवाएंगे। और नेक्स्ट हमारा मार्केटिंग बजट, यानी कि प्रोडक्ट के प्रमोशन को के बारे में हमारी क्या स्ट्रेटजी है, किस तरीके से हम उसको किस मीडिया में जाएंगे, ऑनलाइन में जाएंगे, ऑफलाइन में जाएंगे, होल्डिंग में जाएंगे, किस मीडिया के थ्रू जाएंगे। The third part of the marketing strategy plan describe the long run sales and profit goals and marketing mix strategy over a time. लंबे समय के लिए एक प्लानिंग ली जाएगी कि क्या सेल्स एक्सपेक्ट किया जाए, क्या प्रॉफिट किया जाए और किस तरीके से मार्केटिंग मिक्स की स्ट्रेटजी डेवलप करें जिससे कि कंपनी को लगातार market में उसका मार्केट शेयर सस्टेन करे। सस्टेन करना जरूरी है और उसमें कितनी ग्रोथ है ताकि उसको प्रॉफिट होता रहे और कंपनी का रेवेन्यू बढ़ता रहे।
तो नेक्स्ट स्टेज अब आएगा प्रोडक्ट डेवलपमेंट की प्रोसेस में, new business analysis. Management needs to prepare sales, cost and profit projections to determine whether this satisfy company objective. Management इस चीज को देखेगा कि उनका सेल्स का फिगर और जो प्रोडक्ट को बनाने में जो लागत आ रही है और उनके जो प्रॉफिट के प्रोजेक्शंस हैं, यानी कि अगले पाँच साल में इतना प्रॉफिट होगा, उनको ये देखना होगा कि कंपनी के ऑब्जेक्टिव के को वो सेटिस्फाई कर रहा है कि नहीं। If they do, the concept can move to the development stage. अगर ऐसा होता है, प्रोजेक्शंस अच्छी हैं, तो प्रोडक्ट को हम बनाने के लिए डेवलपमेंट स्टेज में आगे की तरफ बढ़ेंगे। As new information comes in, the business analysis will undergo revision and expansion. अगर कोई नई इंफॉर्मेशन आती है तो फिर से एनालिसिस किया जाएगा। Estimating total sales. Total estimated sales are the sum of estimated first time sales, replacement sales, repeat sales. Sales estimation methods depend upon whether the product purchased once, frequently or often. देखिए प्रोडक्ट क्या होता है, कोई प्रोडक्ट कस्टमर लगातार खरीदता है, कुछ लोग उसको वन टाइम यूज करते हैं, कुछ लोग बहुत कभी कभार यूज करते हैं। तो टोटल जो हमारी सेल्स है, एस्टिमेटिंग सेल्स को भी निकाला जाएगा और एस्टिमेटिंग कॉस्ट एंड प्रॉफिट भी निकाला जाएगा। अब उसमें क्या, cost are estimated by the research and development, manufacturing, marketing and finance department. Next stage हमारा आता है प्रोडक्ट डेवलपमेंट का, यानी कि जब बिजनेस एनालिसिस हो गए तो आप प्रोडक्ट को डेवलप करने के स्टेज में आएंगे। The job of translating target customer requirement into working prototype is helped by a set of method known as quality function deployment, यानी QFD. कस्टमर के रिक्वायरमेंट को प्रोडक्ट में एक तरीके से वो एट्रीब्यूट लेकर आना। This methodology takes into the list of desired customer attribute, that is CA, generated by market research and turns them into a list of engineering attribute, that is EA, that engineers can use. यानी कि मार्केट में जो कस्टमर को चाहिए उसकी एक्सपेक्टेशन को प्रोडक्ट में कहीं ना कहीं क्या करना, डेवलपमेंट फेज में लेके आना, ताकि उसकी एक्सपेक्टेशन को और प्रोडक्ट के साथ जो यूटिलिटी वैल्यूज मिल रही हैं वो अगर मैच होंगी तो डेफिनेटली क्या होगा, कस्टमर सेटिस्फाइड होगा। For example, customer of a proposed truck may want a certain acceleration rate, यानी कि कस्टमर को अपने ट्रक में क्या चाहिए, एक निश्चित एक्सेलरेशन रेट चाहिए। तो ये क्या हो गया उसके लिए, सीए हो गया। सीए क्या है, कस्टमर एट्रीब्यूट, कस्टमर का जो डिजायर्ड एट्रीब्यूट उसको चाहिए। Engineer can turn this into required horsepower and other engineering equivalent, equivalent, that is EA, यानी engineering attribute. A major contribution of QFD, QFD हमारा क्या था, quality function deployment, is improved communication between marketers, engineer and manufacturing people. अगर कस्टमर की बात को जो और जो हमारे प्रोडक्ट को बनाने वाले इंजीनियर्स हैं उनको हम प्रॉपर कन्वे कर देंगे तो 100% हम क्वालिटी जो उसमें प्रोडक्ट में चाहिए उसको हम डिप्लॉय कर सकेंगे और कस्टमर को हम इजीली प्रोवाइड कर सकते हैं। अगला स्टेप है testing marketing. The company chooses a few representative cities and put on a full marketing communication campaign and sales force try to sell the, the trade on carrying the product and giving it good self exposure. और सीधा फंडा क्या है कि कंपनी कुछ सिटीज़ को सेलेक्ट करती है और वहाँ पे अपने मार्केटिंग कम्युनिकेशन के जितने भी मीडियम है उनका फुल यूटिलाइजेशन करते हुए प्रोडक्ट को बेचने की कोशिश करते हैं, मैक्सिमम ट्रेड को अचीव करने की कोशिश करते हैं और सेल्स की जो टीम है वो प्रोडक्ट को बेचने के साथ साथ एक सेल्फ एक्सपोजर आइडेंटिफाई करने की कोशिश करती है कि कैसे प्रोडक्ट को market में बेहतर तरीके से बेचे। In designing a test market, management faces several decisions. जब टेस्ट मार्केटिंग की बात होती है तो बहुत से क्वेश्चंस आते हैं जो कि क्रिटिकल होते हैं। कितनी सिटीज में हम अपने प्रोडक्ट को लॉन्च करें, how many test cities, which test cities, कौन सी सिटीज में हम प्रोडक्ट को लेकर जाएँ, लेंथ ऑफ द टेस्ट यानी कि ड्यूरेशन, कितने टाइम तक हमारा ये टेस्ट चलेगा उन रिस्पेक्टिव सिटीज में, विच इंफॉर्मेशन टू कलेक्ट और किस तरीके की इंफॉर्मेशन उन सिटीज से हमको कलेक्ट करनी चाहिए, and what action to take और हमें किस तरीके के निर्णय लेने चाहिए, स्टेप्स लेने चाहिए अपने टेस्ट मार्केटिंग के लिए। ये बड़ा क्रिटिकल हो जाता है। और इन लास्ट आता है हमारा commercialization, यानी कि अपने प्रोडक्ट का व्यापारीकरण करना, उसको प्रॉपर business में लाना, फुल फ्लैश्ड business में लेके आना, उसको सेल करना और market में बेचकर कस्टमर को संतुष्ट करना और प्रॉफिट अर्न करना। व्हेन टाइमिंग क्या होगी, किस समय हम प्रोडक्ट को लेकर आएँगे। फर्स्ट एंट्री, क्या हम market में फर्स्ट मूवर्स का जो एक एडवांटेज है उसको हम लेना चाहते हैं? क्या हम market में अपने आप को लीडरशिप के पोजीशन में रखना चाहते हैं अगर आप पहली बार उस प्रोडक्ट को लेकर आ रहे हैं? दूसरा है पैरेलल एंट्री, यानी कि market में ऑलरेडी कोई कंपटीटर है जो कि उस प्रोडक्ट को लेकर आ रहा है, आप उसके साथ लेकर आ रहे हैं और आप उसके साथ पैरेलली कंपीट करते हैं विद द डिफरेंट मीडियम्स। और तीसरा होता है लेट एंट्री, यानी कि क्या जब आ, काफ़ी कंपनीज market में प्रोडक्ट को बेच चुकी हैं और आप आखिरी में अपने प्रोडक्ट को लेकर आते हैं। The firm might delay in launch until after the competitor has borne the cost of educating the customer. इसमें अब है क्या कि कस्टमर को उस प्रोडक्ट के बारे में अवेयर करने के लिए कंपटीटर ने ऑलरेडी अच्छा खासा पैसा लगा के एजुकेट कर दिया और आप आखिरी में अपना प्रोडक्ट लेकर आ रहे हैं। और लेट एंट्रेंट की तो बात नहीं करेंगे, लेकिन हाँ आप आखिरी में एकदम लेट में आ रहे हैं और ताकि आप अपना जो रेस्ट कंज्यूमर से जो अब अवेयर हो चुके हैं उनको आप अपना प्रोडक्ट बेचना चाह रहे हैं। वेयर जियोग्राफिक स्ट्रेटजी कहाँ पर, अब जैसे कि जो छोटी कंपनीज होती हैं उनका जो बजट भी कम होता है, उनके एफर्ट्स भी लिमिटेड होते हैं क्योंकि वो एक निश्चित जियोग्राफिकल एरिया में काम करते हैं। जैसे कुछ कंपनीज होती हैं वो जोन वाइज काम करती हैं, स्टेट वाइज काम करती हैं। जो बड़ी कंपनी होती है वो नेशन वाइड काम करती है, इवन जो है वो ग्लोबली काम करती हैं और उनका नेशनल लेवल का एक डिस्ट्रीब्यूशन का नेटवर्क होता है। जैसे ऑटोमोबाइल कंपनीज होती हैं वो नेशन वाइज प्रोडक्ट को अपने मॉडल्स को लॉन्च करती हैं। And the in a last to whom target market prospects, यानी कि हम किनको अपना प्रोडक्ट market में बेचेंगे, किनको फोकस करेंगे। तो this is all about the new product development process. अगर आपको समझ में आया हो, वीडियो अच्छी लगी है, तो अपने फ्रेंड्स को, अपने पीयर ग्रुप में आप इसको रिकमेंड कीजिए। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.